Hey guys, welcome back to the another video of government jobs channel. तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ SSC CGL के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। तो गाइस प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो गाइस आप सभी को पता होगा कि SSC CGL के जो आंसर की है वो आउट हो चुकी है। अभी उसी के बारे में मैंने एक वीडियो भी बनाया था। I hope कि आप सभी ने आंसर की जो है वो देख ली होगी और उसी के ऊपर गाइज आप सभी को अभी पता चल गया होगा कि आपके मार्क्स कितने आए हैं। तो गाइज अभी भी वो टोटल आपके मार्क्स नहीं है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के बाद जो है आपके मार्क्स बढ़ भी सकते हैं और कम भी हो सकते हैं। लेकिन इसी के ऊपर से हमने आपके लिए एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स की लिस्ट बनाई है, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं कि आपके एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है वो कहाँ तक जा सकता है आपके कैटेगरी वाइज और आपके पोस्ट वाइज। वीडियो जो है वो लास्ट तक देखिएगा अगर आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ जानना है SSC CGL tier 1 के एग्जाम के बारे में। तो गाइज ये जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है ये SSC CGL tier 1 का है, जो कि जितने भी पोस्ट होते हैं assistant audit officer, assistant accounts officer और जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर, तो ये तीन पोस्ट छोड़कर जितने भी बाकी पोस्ट है उन पोस्ट के लिए इतना कट ऑफ जा सकता है। यानी कि कैटेगरी जनरल के लिए आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है 200 में से मार्क्स जो है वो जनरल कैटेगरी के लिए 140 से लेकर 150 मार्क्स तक आपका कट ऑफ जा सकता है। सेम आपके EWS के लिए 140 से लेकर 145 तक आपके मार्क्स का कट ऑफ जो है वो जा सकता है। OBC category के लिए 135 से लेकर 140 तक आपका जो कट ऑफ है वो जा सकता है। SC category के लिए 115 से लेकर 120 तक आपका जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो जा सकता है। और नेक्स्ट है गाइस ST category, तो ST category के लिए 105 से लेकर 110 तक आपका कट ऑफ जो है वो जा सकता है। तो ये जो कट ऑफ है ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। आपने आंसर कीज देख ली होगी, आंसर कीज में से आपने आपके मार्क्स जो है वो टैली कर लिए होंगे, तो उसी के ऊपर से आपके मार्क्स जितने बन रहे हैं, अगर आपके जनरल कैटेगरी है और आपके मार्क्स 140 से लेकर 150 के बीच में आ रहे हैं, मतलब आपने कैलकुलेट किए तो उतने बन रहे हैं, तो हो सकता है कि आपका सिलेक्शन नेक्स्ट राउंड के लिए, नेक्स्ट एग्जाम के लिए हो जाए। EWS category के लिए भी सेम ही है गाइज, लेकिन OBC category के लिए अगर आपका 135 से ऊपर भी अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं या फिर 5-10 मार्क्स आपके 130 या फिर 125 तक भी आ रहे हैं तो भी चल जाएगा गाइज, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में वो बढ़ भी सकते हैं। तो गाइज नेक्स्ट कैटेगरी है SC के लिए। तो SC category के लिए अगर आपके 100 से ऊपर भी मार्क्स बन रहे हैं तो भी गाइज आपका सिलेक्शन हो सकता है टीयर 2 के, तो नॉर्मलाइजेशन में आपके मार्क्स जो है वो बढ़ सकते हैं। ST के लिए भी सेम ही है गाइज, अगर 100 से ऊपर आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आपके लिए चांस है कि आप टीयर 2 के लिए सिलेक्ट हो जाए। तो नेक्स्ट जो आपके जो मतलब ये पोस्ट बाकी थी, जैसे कि असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर, तो इनकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो इस बॉक्स में हमने आपके लिए रखी है। तो यहाँ पर कैटेगरीज जो है जनरल कैटेगरी के लिए 170 से लेकर 180 तक आपका कट ऑफ जो है वो जा सकता है।
क्योंकि गाइज बहुत मतलब कंपटीशन बढ़ रहा है और जिसकी वजह से है आपका कट ऑफ जो है वो हायर लग रहा है और जनरल और EWS category के लिए तो सबसे ज़्यादा हाई कट ऑफ जाता है। तो इसी तरह अगर हम देखें तो जनरल कैटेगरी के लिए 170 से लेकर 180 मार्क्स तक अगर आपका कैलकुलेट, अगर आपने आपके आंसर की की है तो आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। EWS के लिए 170 से लेकर 175 तक आपके मार्क्स आने चाहिए। OBC category के लिए गाइस 165 से लेकर 170 तक आपके एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है। SC category के लिए 155 से लेकर 160 तक आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाने की संभावना है। ST category के लिए 150 से लेकर 155 तक आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है SSC CGL के लिए tier 1 के एग्जाम के लिए, और वो भी असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की पोस्ट। तो गाइज ये जो मार्क्स है अगर जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के आंसर की के हिसाब से अगर 170 से ऊपर उनके मार्क्स आ रहे हैं तो उनका सिलेक्शन हो सकता है। उसी के जैसे EWS category के भी अगर कैंडिडेट के 170 से ऊपर उनके मार्क्स आंसर की के हिसाब से बन रहे हैं तो उनका भी सिलेक्शन हो सकता है। OBC category के लिए भी गाइज अगर आपके मिनिमम 160 से भी ऊपर है तो भी आपका सिलेक्शन होने की संभावना है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में आपके मार्क्स बढ़ सकते हैं। SC के लिए और ST के लिए अगर आपके 150 से भी ऊपर मार्क्स बन रहे हैं तो आप सेकंड एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन में लग जाइए गाइस। तो नेक्स्ट जो आपकी एक पोस्ट रह गई थी वो है जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर की पोस्ट। तो इस पोस्ट में गाइस कैटेगरी अगर हम देखें तो कैटेगरी जनरल कैटेगरी के लिए जो आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ बन रही है वो है 165 से लेकर 170 तक। अगर 165 से ऊपर अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आप tier 1 क्लियर कर लोगे। EWS category के लिए 160 से लेकर 165 तक आपके मार्क्स बन रहे हैं। OBC category के लिए 155 से लेकर 160 तक आपके मार्क्स जाने की संभावनाएं हैं। एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स है गाइज, अगर आपका मतलब इससे थोड़ा कम ज़्यादा भी हो रहा है तो भी चल जाएगा। SC category के लिए 135 से लेकर 140 तक आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाने की संभावनाएं हैं और ST category के लिए 120 से लेकर 125 तक आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है। तो गाइज अगर आपके मार्क्स SC category के लिए 100, SC और ST category के लिए 120 से ऊपर भी बन रहे हैं तो भी आपका सिलेक्शन tier 2 के लिए हो सकता है। OBC category के लिए और EWS general category के लिए अगर आपके 160 से ऊपर मार्क्स बन रहे हैं टोटल तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। अगर 160 से थोड़े बहुत कम ज़्यादा भी है तो भी आपका सिलेक्शन होने की संभावनाएं नॉर्मलाइजेशन की वजह से लग रही है। तो गाइज ये कंप्लीट एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है ये हमने आपके कंप्लीट जो आंसर की अभी आउट हुई है SSC CGL tier 1 की, तो उसी के ऊपर से हमने कंप्लीट एनालाइज करके बनाया हुआ है। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो कंप्लीट समझ में आया हो और आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही न्यू अपडेटेड कंटेंट्स के लिए। Thank you all.